जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल Tagda Fauji पे। दोस्तों आज इस video पे मैं बात करूंगा हमारे CRPF के बारे में। CRPF जो कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, इसका जॉब प्रोफाइल के बारे में बताऊंगा, क्या क्या फैसिलिटी मिलता है इस जॉब में, कैसे मिलता है ये जॉब, कितने साल का है ये नौकरी, क्या क्या पोस्टिंग है, पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। आप लोग video को प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा और प्लीज़ video को लाइक कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं। CRPF यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, जो कि हिंदी में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। हमारे डिपार्टमेंट में नौकरी पाने के लिए आपको अभी फ़िलहाल एसएससी के माध्यम से होता है, देखिए स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के माध्यम से जो सिपाही रैंक का होता है उनका जो नौकरी है वो स्टाफ सिलेक्शन का माध्यम से होता है। इसके अलावा आप यदि ट्रेड्समैन में भर्ती होना चाहते हो CRPF में, इसका भी नोटिफिकेशन निकलता है CRPF के वेबसाइट से। ये खुद से CRPF जो खुद से नोटिफिकेशन पब्लिश करता है और खुद से जो है रिक्रूटमेंट भर्ती लेता है, ठीक है। तो इसके लिए बहुत सारे ट्रेड्समैन का कोटा है, जैसे कि कुक है, वॉशरमैन है, सफाई कर्मचारी, ठीक है, इसके बाद है बार्बर, मोची, बहुत सारे ऐसे ट्रेड्समैन का भर्ती निकलता है, तो आप लोग इसमें भी ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा जो ऑफिसर लोग है, ऑफिसर लोग डायरेक्ट यूपीएससी क्रैक करके जो है डायरेक्ट असिस्टेंट कमांडेंट, ठीक है, कमांडेंट इस रूप से जो है आ सकते हैं हमारे CRPF में। और sub inspector, assistant sub inspector ये भी हमारे स्टाफ सिलेक्शन के माध्यम से सिलेक्शन होता है, जो कि एसआई और एएसआई रैंक का लोग है वो भी डायरेक्ट आ सकता है CRPF में। और इसमें आप जब भी आपको नौकरी मिल जाता है, सिपाही रैंक का मैं बात करता हूँ एसएससी के माध्यम से, तब आपको 15 से 18 साल लग जाएगा आपका फीते रैंक लगाने का, ठीक है। तो रैंक अप होता है, इसके बाद जो है आप सिपाही से हवलदार बन जाओगे। इसके बाद आपको और 5-7 साल टाइम लग जाएगा आपका 1 स्टार यानी कि एएसआई रैंक लेने के लिए, और 5-7 साल लग जाएगा आपका जो है 2 स्टार यानी कि एसआई रैंक लेने के लिए। ज़्यादातर आप यदि 20 साल में नौकरी मिल जाता है, आपको उम्र में 20 साल यदि नौकरी मिल जाती है तो आपको मौका मिलता है पूरा 60 साल नौकरी करने का। हमारे डिपार्टमेंट में भी 60 साल का नौकरी करने का मौका है। आप पेंशन जाते जाते आप मान लीजिए पक्का इंस्पेक्टर तक बन जाएंगे आप, यदि ऐसे टाइम वाइज आप प्रमोशन लेते रहो, ठीक है। तो ऐसे 15 से 18 साल, इसके बाद 5-7 साल, इसके बाद ऐसे फिर 5-7 साल ऐसे करके हवलदार, इसके बाद असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, इसके बाद सब इंस्पेक्टर जो कि 2 स्टार, इसके बाद इंस्पेक्टर जो कि 3 स्टार होता है, ठीक है।
और नहीं तो आप ये कर सकते हो, डिपार्टमेंटल एग्जाम दिया जाता है, उस समय आप डिपार्टमेंटल एग्जाम ये दे देते हो तो तीन साल बाद आपका नौकरी मान लीजिए 2023 में लगा है और तीन साल बाद यानी कि 26 में जब वैकेंसी निकलेगा एसआई रैंक का, तो आप जो है आराम से दो स्टार लगा ले सकते हो, ठीक है, सिपाही से। और इसके बाद भी आप हवलदार भी बन सकते हो। इसके अलावा आप मिनिस्ट्री स्टाफ में जा सकते हो। जो कैंडिडेट पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में है, ठीक है, ट्वेल्थ पास हो, आप लोग जो है आरओ रेडियो ऑपरेटर में जा सकते हो, हवलदार रैंक में जा सकते हो। कोई भी मेरे दोस्त यदि पीसीएम में हो, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स हो आपका क्लास ट्वेल्थ में, ठीक है, और आप यदि अभी सिपाही में हो तो आप डिपार्टमेंटली एग्जाम दे के आप हवलदार भी बन सकते हो, हेड कांस्टेबल, आप मिनिस्ट्री स्टाफ में भी जा सकते हो, और नहीं तो आप एस सी आर ओ मतलब हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर में भी जा सकते हो, मौका है। ये तीन साल बाद जो है आपको मौका मिलेगा एग्जाम देने के लिए, ठीक है। आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए ट्वेल्थ पास और पीसीएम होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स, तब आप रेडियो ऑपरेटर में जा सकते हो। और हेड कांस्टेबल में आप आराम से ट्वेल्थ पास होने से भी जा सकते हो, ठीक है। और आप यदि ग्रेजुएट हो, ठीक है, कॉलेज पास हो आप, तब तीन साल बाद वैकेंसी निकलेगा, तब एसआई सब इंस्पेक्टर जो है टू स्टार लगाने का मौका मिलेगा आपको। उस समय डिपार्टमेंटल एग्जाम दिया जाता है। तो आप जब तीन साल हो जाएगा और आप यदि ग्रेजुएट रहते हो कोई सा भी सब्जेक्ट में, आप बस कॉलेज पास होना चाहिए, तब आपको चांस मिलेगा आपको एग्जाम देने का, तब आप सब इंस्पेक्टर बन सकते हो। या फिर यूपीएससी एग्जाम भी होता है, उस समय डिपार्टमेंटली आप एग्जाम दे सकते हो, ठीक है, असिस्टेंट कमांडेंट भी बन सकते हो जब आप ग्रेजुएट हो, ठीक है। क्वालिफिकेशन आपके ग्रेजुएट होना चाहिए और नौकरी आपका तीन साल होना चाहिए। तो डिपार्टमेंटली आप जो है डायरेक्ट सिपाही रैंक से डायरेक्ट एकदम एसआई नहीं तो असिस्टेंट कमांडेंट भी बन सकते हो। अच्छा, बात करते हैं सैलरी की। सैलरी आप लोग जानते हो इक्कीस हज़ार सात सौ आपका बेसिक होगा यदि आप सिपाही रैंक में भर्ती हो। फॉलोअर स्टाफ में जो ट्रेड्समैन है वो भी इक्कीस हज़ार सात सौ बेसिक पे है, ठीक है। सरकार ने पूरा सब समान कर दिया है। आप यदि इक्कीस हज़ार सात सौ आपका सैलरी हो गया जो बेसिक है, और आप अलग अलग स्टेट में जब रहते हो अलग अलग अलाउंस मिलता है, साढ़े सात हज़ार, साढ़े नौ हज़ार, साढ़े सत्रह हज़ार, ठीक है, ऐसे अलाउंस मिलेगा। आप उस स्टेट के हिसाब से आपको अलाउंस मिलेगा और आपको डीए मिलेगा, डीआरएनएस अलाउंस, वो भी आपका बेसिक के हिसाब से मिल जाएगा। तब आप मान लीजिए आपका सैलरी होगा लगभग तीस चालीस हज़ार, पचास हज़ार ऐसा होगा आपका सैलरी, ठीक है। हर साल आपका सैलरी है जो है दो बार या फिर तीन बार बढ़ेगा, क्योंकि दो बार है महंगाई भत्ता बढ़ेगा, यानी कि डियरनेस अलाउंस बढ़ेगा और एक बार आपका इंक्रीमेंट लगेगा, तीन परसेंट आपका इंक्रीमेंट लगेगा बेसिक पे का। आप मान लीजिए इस साल आप ये सब सेवन पे कमीशन का रूल्स देख सकते हो, आप अलग से एक मैं video बना दूंगा पूरा सैलरी का, ठीक है, इसमें पूरा डिटेल्स में बताऊंगा कैसे सैलरी बढ़ता है। आप मान लीजिए अभी इस साल भर्ती हुए हो, इक्कीस हज़ार सात सौ आपका बेसिक पे है, अगले साल इक्कीस हज़ार सात सौ का थ्री परसेंट ऐड हो जाएगा, मान लीजिए छः सात सौ रुपये और ऐड हो जाएगा, तो आपका अगले साल बढ़ जाएगा बाईस हज़ार समथिंग हो जाएगा आपका बेसिक पे। तो ऐसे करके आप सैलरी मान लीजिए आप तीस से चालीस हज़ार तो फर्स्ट ऑफ ऑल मिल ही जाएगा आपका। इसके बाद बात करते हैं ड्यूटी का। देखिए हमारे CRPF पूरे देश में हर एक स्टेट में CRPF लगभग है, ठीक है। तो CRPF का duty, main duty law and order का ड्यूटी है, इंटरनल सिक्योरिटी देश के अंदर वाला जो सिक्योरिटी है वो हम लोग देखता हूँ, और हर एक स्टेट के सिविल पुलिस के साथ हम लोग लॉ एंड ऑर्डर ड्यूटी करते हैं। साथ ही साथ हम लोग हर एक स्टेट में जब भी इलेक्शन होता है, चाहे विधानसभा इलेक्शन, चाहे लोकसभा इलेक्शन, कोई भी, चाहे पंचायत इलेक्शन, म्यूनसिपल इलेक्शन, कोई भी इलेक्शन होता है तो हमारा ड्यूटी है उस इलेक्शन को शांति रूप से चलाना, ठीक है, मतदान को शांति रूप से हमारा ये ड्यूटी है। और भी हो गया जो आपदा हो गया, प्राकृतिक आपदा हो गया, उस समय राहत कार्य और बचाव कार्य में हम लोग ड्यूटी करते हैं। बहुत सारे उग्रवादी जो है संगठन, उनके विरुद्ध जो है ऑपरेशन करते हैं। अलगाववाद जो है जम्मू कश्मीर में, उसके विरुद्ध भी हम लोग ऑपरेशन करते हैं। नॉर्थ ईस्ट में भी हम लोग उग्रवाद के खिलाफ ऑपरेशन करते हैं और जो है नक्सलवाद के खिलाफ जो छत्तीसगढ़ में है उनके विरुद्ध भी हम लोग ऑपरेशन करते हैं और ये हमारा ड्यूटी है। और अलग-अलग स्टेट में जो है दिल्ली, मुंबई, ऐसे मेट्रो स्टेशन, मेट्रो स्टेट पे जो है उधर भी हमारा लॉ एंड ऑर्डर का ड्यूटी तो रहता ही है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं, इसमें बहुत सारे के डिपार्टमेंट होता है हमारे CRPF का ही, ठीक है। जैसे कि कल मैं video डाला था जिसमें कोबरा है, ठीक है, commando battalion for resolute action, cobra battalion है दस, R F battalion. Cobra battalion का काम क्या है, जो ऑपरेशन करता है, ठीक है, जो कि छत्तीसगढ़ इलाके में, ठीक है, इधर नॉर्थ ईस्ट इलाके में ऑपरेशन वगैरह करते हैं, अंजाम देते हैं, कोबरा का काम है। और आर एफ बटालियन जो कि दंगा फसाद को रोकने का काम करता है, R F rapid action force, ये पंद्रह बटालियन इसमें है जो कि सिर्फ और सिर्फ दंगा फसाद ये सब में अपना ड्यूटी देता है। कोई भी आपदा हो गया इसमें भी आर एफ बटालियन, ठीक है, उसमें ड्यूटी करता है। कोई भी स्टेट में यदि कोई इमरजेंसी आ जाता है तब भी हमारा आरएफ जो है ड्यूटी करते हैं उस समय। इसके बाद है महिला बटालियन है इसमें, जो सिर्फ और सिर्फ महिलाएं नौकरी करते हैं इसमें, ऐसे छः बटालियन है इसमें। और एसडीजी है, पीडीजी है, ठीक है, बहुत सारे ऐसे अलग अलग शाखाएं है हमारे CRPF के, इसमें भी आपको नौकरी करने का मौका मिलेगा आप यदि हमारे CRPF में आते हो तो। इसके बाद बात करते हैं CRPF का जॉब जो है पूरा साठ साल तक आप कर सकते हो। आप आपका उम्र मान लीजिए आपको नौकरी मिला है बीस साल में, ठीक है, तो आपका उम्र साठ साल तक आप नौकरी आराम से कर सकते हो। इसके अलावा आप 20 साल बाद अपना नौकरी का 20 साल बाद आप वॉलंटियर रिटायरमेंट ले सकते हो, मतलब आप खुद से, ठीक है, रिटायरमेंट लेके जा सकते हो। इसके बाद बात करते हैं फैमिली परमिशन का। देखो आपका जो है पोस्टिंग यदि होम पोस्टिंग हो गया, ठीक है, उस समय आप फैमिली परमिशन ले सकते हो। पूरा 20 साल या फिर 60 साल की नौकरी में दो तीन बार तो ठीक है होम पोस्टिंग मिल ही जाते हैं। आप मान लीजिए 20 साल का नौकरी मान लीजिए तो एक बार तो होम पोस्टिंग मिलेगा ही मिलेगा, तो उस समय आपको फैमिली रखने का मौका मिलेगा। और हमारे CRPF में ऐसे 43 ग्रुप सेंटर है, 43 ऐसे मेट्रो स्टेट में जो है ग्रुप सेंटर है, उधर आप अपने बच्चे फैमिली को रख सकते हो। अभी मान लीजिए आपका घर हो गया छत्तीसगढ़ और आप चाहते हो कि हाँ मेरा बच्चा जो है दिल्ली के बढ़िया बढ़िया स्कूल में पढ़ाई करे, ठीक है, मुंबई के बढ़िया बढ़िया स्कूल में पढ़ाई करे, आप जो है आराम से अपने बीवी बच्चे को मुंबई या फिर दिल्ली हमारे ग्रुप सेंटर में सरकारी आवास में रख सकते हो। उसमें कोई पैसा नहीं लगेगा, आपका बस एरियर से काटा जाएगा, ठीक है। एरियर ज़्यादा नहीं नहीं होता है, दो ढाई हज़ार तीन हज़ार ऐसे एरियर होता है। तो आप जो है मेट्रो स्टेट का फैसिलिटी ले सकते हो और बढ़िया बढ़िया स्कूल में पढ़ाई करवा सकते हो अपने बच्चों का। तो आप अपना फैमिली को खुद रख सकते हो अपने मेट्रो स्टेट पे और ग्रुप सेंटर पे आप आराम से रख सकते हो उधर। बात करते हैं छुट्टी का। छुट्टी हम लोगों को मिलता है लगभग नब्बे दिन का छुट्टी मिलता है, दो महीना ए एल, पंद्रह दिन सी एल, ऐसे करके पूरा लगभग तीन महीना हमारा छुट्टी रहता है। नौ महीना हम लोग कैंप रहते हैं। तो छुट्टी आप लोग प्लान के हिसाब से पूरा साल में जो है काट लीजिएगा। तो आपके प्लान के हिसाब से कोई मेरा दोस्त बोलता है कि छुट्टी कब कब मिलते हैं, देखो छुट्टी आप जब जाएंगे तभी तो मिलेगा ना, ठीक है। तो छुट्टी का कोई ये नहीं है, हाँ ड्यूटी ज़्यादा रहता है, नफरी कम रहता है, तो उस समय थोड़ा बहुत इधर उधर होता है। इसके बाद बात करते हैं पोस्टिंग का। हमारा पोस्टिंग हर एक स्टेट में चार साल या पाँच साल होता है। अभी मान लीजिए मेरा पोस्टिंग दिल्ली में है तो दिल्ली में चार या पाँच साल मेरे को नौकरी करने का मौका मिलेगा। इसके बाद अलग स्टेट हो जाएगा फिर। ऐसे हर चार पाँच साल में हमारा जो है पोस्टिंग बदलते रहता है। आपका पोस्टिंग एक या दो बार तो आपका होम स्टेट में रह गए रहेगा।
और कहीं भी आपका पोस्टिंग हो सकता है। ये आपके जब कॉल लेटर आएगा उसी में बता देगा कि इंडिया के कहीं भी जगह आपका पोस्टिंग हो सकता है, ठीक है। तो हमारे CRPF में रहते हुए आपको इंडिया का हर एक जगह जो है देखने को मौका मिलेगा, हर एक शहर घूमने फिरने का मौका मिलेगा आपको हमारे CRPF में, ठीक है। बात करते हैं ड्यूटी के बारे में। देखो ड्यूटी बहुत ऐसे मेरे दोस्त कमेंट करते हैं, सर ड्यूटी कितने घंटे का होता है, ड्यूटी कितने घंटे का होता है। भाई देखो ड्यूटी का कोई टाइम फिक्स नहीं है, कभी दो घंटा, कभी छः घंटा, कभी आठ घंटा, कभी पूरा दिन ड्यूटी, पूरा दो दिन ड्यूटी, ऐसे कोई फिक्स नहीं होता है हमारा। हाँ, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग ड्यूटी है हमारा। जैसे कि छत्तीसगढ़ में एक ड्यूटी ऑपरेशन वगैरह करना पड़ता है, जम्मू कश्मीर के एक ड्यूटी एक ऑपरेशन वगैरह करते हैं करना पड़ता है, और अभी हमारे नॉर्थ ईस्ट में एक ड्यूटी, ठीक है। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग ड्यूटी। अभी दिल्ली पे अलग से अलग तरह का ड्यूटी होगा, ठीक है, कोई हाईवे पे होगा, कोई बड़े-बड़े बिल्डिंग पे होगा, और कहीं अलग-अलग मेट्रो सिटी में अलग-अलग ड्यूटी होता है अलग-अलग स्टेट में। तो ड्यूटी का कोई टाइमिंग फिक्स नहीं होता है इसमें, ठीक है। इसमें अभी देखिए, आप यदि मान लीजिए कोई बोलता है कि मेरे को एक कमेंट किया था कि भाई इस नौकरी में भी घास काटना पड़ता है। देखो यार, हम लोग तीन महीना घर पे रहता हूँ और नौ महीना इधर कैंप में रहता हूँ, तो ये भी तो एक घर जैसा है ना। आप यदि कैंप में रहोगे तो आप अपना आसपास का एरिया साफ नहीं रखोगे। आप घर पे भी रहते हो तो घर का एरिया साफ नहीं रखोगे। तो हमारा भी एक घर है, तो हम लोग अपना घर को साफ रखता हूँ, घास काटता हूँ, ठीक है। तो अपना खुद के एरिया को साफ सफाई रखना हमारा जिम्मेदारी है। घास काटना ये कोई महाभारत नहीं है कि मर जाऊंगा घास काटने में, ठीक है। तो यार अपना घर पे रहते हुए घर का आसपास का साफ सफाई ज़रूरी है, तो हम लोग घास इसलिए काटता हूँ, ठीक है। देखिए टाइमिंग में बता देता हूँ। CRPF का सुबह उठना, ठीक है, सुबह पीटी वगैरह करना, इसके बाद नाश्ता वास्ता करना, आठ नौ बजे नाश्ता, फिर आपका थोड़ा बहुत काम करना, अपना कैंप का आस पास साफ सफाई रखना, किसी का ड्यूटी हुआ तो ड्यूटी करना, फिर ग्यारह बारह बजे खाना खाना, फिर थोड़ा रेस्ट मिलता है, फिर आपका जो है फिर तीन चार बजे उस समय फॉलिंग हो जाएगा, उस समय भी थोड़ा बहुत, ठीक है, ड्यूटी व्यूटी करना, या फिर किसी का फटीक रहता है तो काम वाम करना, फिर रोल कॉल होगा शाम को, इसके बाद रात का ड्यूटी रहता है। तो ये कोई फिक्स नहीं होता है, अलग-अलग स्टेट में किसी का ड्यूटी रहेगा, किसी का, ठीक है, कैंप में होगा कि कोई बाहर ड्यूटी जाएगा। तो हमारा कोई जो है टाइमिंग जो है कोई फिक्स नहीं होता है।
किसी दिन आज रात को सो पाओगे, किसी दिन कल रात को सो नहीं पाओगे क्योंकि ड्यूटी रहेगा। तो ऐसा नहीं कि डेली आप रात को सोओगे, ये ध्यान में रखना कि डेली रात को सोने को नहीं मिलेगा आपको, ठीक है? क्योंकि 24 घंटे का ड्यूटी कर रहे हो और कैंप में रहते हुए ड्यूटी कर रहे हो तो आपको एक दिन रात को ड्यूटी मिलेगा, किसी दिन ड्यूटी नहीं मिलेगा, तो ऐसा कॉम्बिनेशन होता है ऐसे, ठीक है? तो ड्यूटी ऊपर नीचे होता है और इसका कोई टाइमिंग फिक्स नहीं होता है। इसके बाद पोस्टिंग पोस्टिंग आपका बहुत जगह हो सकता है, आपका पोस्टिंग बटालियन पे हो सकता है, आपका पोस्टिंग ग्रुप सेंटर पे हो सकता है, आपका पोस्टिंग कोई आईजी ऑफिस में हो सकता है, ठीक है, आपका पोस्टिंग कहीं ट्रेनिंग सेंटर पे हो सकता है, पोस्टिंग बहुत जगह हो सकते हैं। आप यदि कोई कोर्स वगैरह करते हो, पीटीआई कोर्स हो गया, नेविगेशन कोर्स हो गया, ड्रिल कोर्स हो गया, ठीक है, बहुत सारे ऐसे जो कोर्स है, आप यदि कोर्स करके रखते हो तो आपको मौका मिलेगा ट्रेनिंग सेंटर पे जाने का, उधर नौकरी करने का मौका मिलेगा और उधर आप फैमिली भी रख सकते हो बढ़िया से, ठीक है। अभी कोर्स कैसे करते हैं तो कोर्स के लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। वैसे आप जब भी CRPF में भर्ती हो जाते हो, ट्रेनिंग के बाद आपको कोर्स कराया जाएगा, बहुत सारे ऐसे कोर्स करने का मौका मिलेगा आपको, ठीक है, सीखने का मौका मिलेगा आपको, बहुत सारे ऐसे कोर्सेस है। ये कोर्स करने पे आपका ही फ़ायदा है, नॉलेज बढ़ेगा, ठीक है, और फैसिलिटी भी ले सकते हो आप, ठीक है। इतना सारा ड्यूटी भी नहीं करना पड़ता है। कोर्स यदि आपको आता है, कोर्स यदि आप कर लेते हो तो ट्रेनिंग सेंटर में आप रहोगे, टाइम वाइज लड़कों को पढ़ाओगे, ठीक है, और फैमिली के साथ एंजॉय भी कर सकते हो आप, ठीक है, कोर्स करने पे। और पोस्टिंग तो मैं बता ही दिया कि अलग अलग जगह पे पोस्टिंग हो सकते हैं, ठीक है, भारत के कहीं भी कहीं भी आप पोस्टिंग हो सकता है आपका, और चार पाँच साल आपका पोस्टिंग होता है, इसके बाद जो है आपका चेंज हो जाएगा आपका। CRPF ही ऐसा एक संगठन है जो सबसे ज़्यादा पैरामिलिट्री में सबसे ज़्यादा लोग इसमें नौकरी करता है। पैरामिलिट्री में लगभग साढ़े तीन लाख लोग इसमें जॉब करते हैं दोस्तों। तो CRPF में आने के लिए आपको बहुत बहुत welcome है। आप CRPF में आइए, नौकरी कीजिए और CRPF का एक्सपीरियंस लीजिए दोस्तों। तो video को यदि अच्छा लगता है तो video को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और video को शेयर कीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं अगले video पे, तब तक के लिए जय हिंद।